नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आप सभी को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ शुरुआत करते हैं खबरों की। तो पहली खबर की तरफ रुख करते हैं, जहां औरैया में एरवाकटरा से थाना क्षेत्र में स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूर्ण होने पर आजादी के अमृत महोत्सव कार्यक्रम मनाया जा रहा है। इस दौरान थाना अध्यक्ष राम सहाय पटेल के नेतृत्व में तिरंगा कावड़ यात्रा निकाली गई। तिरंगा कावड़ यात्रा को धूमधाम से राष्ट्रधनु के साथ थाना परिसर में एरवाकटरा नगर तक निकाली गई। इसके बाद बूढ़े बाबा शिव मंदिर पर जलाभिषेक किया गया। अलीगढ़ में आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। वहीं जिले में वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक कलानिधि नैथानी के नेतृत्व में पुलिस लाइन में आजादी के अमृत महोत्सव के तहत फिट इंडिया संकल्प को आगे बढ़ाते हुए मैराथन दौड़ का आयोजन किया गया। इस दौरान पीएसी और पुलिस जवान भी शामिल हुए।
बड़ा हर्ष का विषय है कि आज़ादी का अमृत महोत्सव वर्ष मनाया जा रहा है और इसमें विभिन्न कार्यक्रम पुलिस विभाग द्वारा किए जा रहे हैं, जिसमें इस जनपद में मौजूद जनपदीय पुलिस, 38वीं पीएसी वाहिनी और 45वीं पीएसी वाहिनी, इन सभी के जो हमारे जवान हैं, सिपाही हैं, इन सब ने, पुलिसकर्मियों ने आज एक मैराथन दौड़ में यहाँ पे प्रतिभाग किया है और इसमें राष्ट्र की एकता के लिए और अमृत महोत्सव को मनाने के लिए इस दौड़ का आयोजन किया गया।
औरैया में स्वतंत्रता आंदोलन की लड़ाई में रण बांकुरों के इतिहास पे भारी असर पड़ा है और 12 अगस्त 1942 को क्रांतिकारियों ने सदर तहसील पर लगे यूनियन बैंक को उतारकर तिरंगा झंडा फहरा दिया। इस घटना में अंग्रेजों की गोलीबारी में जिले के 6 क्रांतिकारियों की जान चली गई थी। जिला प्रशासन ने इस बार शहीदों की याद में सदर तहसील परिसर में शहीद स्तंभ बनवाकर शहीदों को सच्ची श्रद्धांजलि दी है। तो जहां श्रद्धांजलि दी जा रही है, आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, इसके तहत शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई है। आपको बता दें, खबर औरैया से है, जहां औरैया में स्वतंत्रता आंदोलन की लड़ाई में रण बाकुरों से इतिहास भरा पड़ा है। 12 अगस्त 1942 को क्रांतिकारियों ने सदर तहसील पर लगे यूनियन जैक को उतारकर तिरंगा झंडा फहरा दिया था। इस घटना में अंग्रेजों की गोलीबारी में जिले के 6 क्रांतिकारियों की जान चली गई थी। जिला प्रशासन ने इस बार शहीदों की याद में सदर तहसील परिसर में शहीद स्तंभ बनवाकर शहीदों को सच्ची श्रद्धांजलि दी है। अमेठी में गौरीगंज कस्बे मुंशीगंज रोड पर आजादी के अमृत महोत्सव के तहत हर घर तिरंगे के सप्ताह दिवस के पहले दिन हाफ मैराथन का आयोजन किया गया। इस दौरान वहां पर मौजूद एसपी ने हाफ मैराथन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया और खुद भी पुलिस कर्मियों के साथ हाफ मैराथन कार्यक्रम में शामिल हुए।
ये हर घर तिरंगा पूरा देश में एक हफ्ते के लिए किया जा रहा है। आज इसका दूसरा दिन है। आज पुलिस के द्वारा एक हाफ मैराथन किया गया है। इसमें सभी रैंक को मिलकर लगभग 100 लोग पार्टिसिपेट किए थे। ये पुलिस कार्यालय गौरीगंज से स्टार्ट होते हुए सब्जी मंडी तिरंगा से आगे तक अमेठी तक आके ये हम लोग फिनिश किया है।
लखीमपुर खीरी में डीएम महेंद्र बहादुर सिंह ने सीडीओ अनिल कुमार सिंह के साथ परिषदीय शिक्षकों और छात्रों के साथ तिरंगे के इतिहास अगस्त क्रांति पर प्रदर्शनी का फीता काटकर उद्घाटन किया। यह प्रदर्शनी बीएसए के निर्देशन में नगर संसाधन केंद्र के सभागार में लगाई गई। डीएम महेंद्र बहादुर सिंह और सीडीओ अनिल कुमार ने तिरंगे के इतिहास पर लगी प्रदर्शनी का अवलोकन किया और आजादी के अमृत महोत्सव की शुभकामनाएं दी। डीएम और सीडीओ ने तिरंगा यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस दौरान बीएसए और शिक्षकों ने प्रदर्शनी से जुड़ी जानकारियां दी। फरीदाबाद में पृथला विधानसभा के गांव शाहजहांपुर में जम्मू कश्मीर के राजौरी में सेना में तैनात मनोज सिंह भाटी आतंकी हमले में शहीद हो गए। शहीद जवान का पार्थिव शरीर को उनके पैतृक गांव लाया जाएगा। इस घटना से पूरे इलाके में लोग शहादत पर गर्व कर रहे हैं। खबर लखीमपुर खीरी से है, जहां पर हमारे देश की आजादी के 75वीं वर्षगांठ को आजादी के अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। पुलिस लाइन से मैराथन दौड़ प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। ये आयोजन निरीक्षक शिव नारायण की ओर से किया गया, जिसमें क्षेत्राधिकारी सदर संदीप सिंह और क्षेत्राधिकारी प्रशिक्षु मौजूद रहे। इस प्रतियोगिता का शुभारंभ अपर पुलिस अधीक्षक अरुण कुमार सिंह ने हरी झंडी दिखाकर किया। अलीगढ़ में धनीपुर ब्लॉक के गांव अधौन में राशन डीलर ने आजादी के 75 साल पूरे होने पर गांव के लोगों को झंडे बांटे, जिससे ग्रामीणों के चेहरे खिल उठे। इसके साथ ही कोटेदार ने लोगों को फ्री राशन भी बांटे।
जो झंडा जो दिया है राशन डीलर ने, क्या पैसे लिए गए हैं इसके? अच्छा, फ्री दे रहे हैं।
फ्री दे रहे हैं।
अब तक के कितने झंडे मार दिए राशन डीलर ने?
200-300 तो बढ़ गए।
अच्छा, सुबह से 200-300 अब तक के बढ़ चुके हैं। और जो राशन दिया जा रहा है उसके बारे में क्या कहना है आपका?
फ्री मिल रहा है राशन भी।
अच्छा, राशन भी फ्री मिल रहा है।
राशन भी फ्री।
अच्छा।
औरैया के अजीतमल कोतवाली क्षेत्र में कस्बा मुरादगंज के दीपाली रेस्टोरेंट के पास स्कूटी बाइक के आमने सामने भिड़ंत हो गई, जिसमें स्कूटी सवार दंपत्ति समेत 3 लोग घायल हो गए। मौके पर पहुंची पुलिस ने सभी घायलों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जहां डॉक्टरों ने घायलों की हालत गंभीर होने पर सैफई रेफर कर दिया।
ये मुरादगंज के पास हुआ है, दीपाली रेस्टोरेंट के पास में।
किस किस चीज़ में भिड़ंत हुई है?
ये आमने सामने जो है आ रहे, आमने सामने भिड़ंत हुई है।
कौन सी गाड़ी से?
उनकी तो एक्टिवा है, मेरे दामाद की एक्टिवा गाड़ी है।
हम्म।
अब ये गाड़ी मुझे मालूम नहीं कौन सी है।
हम्म।
का नाम गौरी शंकर, ये मुरादगंज जा रहा था।
हम्म।
हाँ,
किस चीज, किस काम के लिए जा रहा था?
किस बच्चे की दवा लेने जा रहा था।
हाँ, फिर क्या हुआ?
बच्चे में तो रास्ते में इसका एक्सीडेंट हो गया। दो, एक उधर से मोटरसाइकिल आ रही थी, ये इधर से जा रहे थे मुरादगंज के लिए।
हम्म।
दोनों मोटरसाइकिल भिंडित हुई हैं।
अब स्थिति क्या है?
अब स्थिति ये ज़्यादा गंभीर है उसकी स्थिति।
बता नहीं जात वो शराबी एक और है, वो ने सामने से ठोंक दई लला के गाड़ी।
अच्छा।
मेरे लला कबू दारू पी कर नहीं चला, चाहे उतने दूर दूर लो मोटरसाइकिल से, तब भी दारू से उनको बहुत।
बिटिया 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 भी उसके साथ, दामाद के साथ में थी।
हाँ बिटिया मेरी है, मेरी नाम बेटी का नाम सोनम है।
क्या नाम, बेटी का नाम क्या है?
हाँ हाँ राम हो, मेरे बेटा नहीं के हो जाए प्रभु।
हाँ, अभी हमारे पास 3 मरीज आए थे। उनका है ना मुरादगंज के पास एक्सीडेंट हुआ था। तीनों एक्सीडेंटल केस थे, जिसमें से 2 मेल थे और एक फीमेल थी। तो हेड इंजरी थी, एक पेशेंट उसमें से काफ़ी सीरियस था, उसके लंग्स अफेक्टेड, लंग्स चोट थी, तो जिसके कारण उन तीनों पेशेंटों में हमने पहले प्राथमिक उपचार दिया है और हेड इंजरी के एक्सरे और सीटी के कारण हमने उनको तीनों मरीजों को रेफर किया।
मुरादाबाद में थाना भगतपुर के एक गांव में घर में युवती अकेली थी। उसी दौरान कुछ दबंगों ने घर में घुसकर युवती के साथ छेड़खानी करने की कोशिश की, जिसकी शिकायत पीड़ित युवती ने थाने में की, लेकिन पुलिस की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है, जिससे आहत होकर युवती ने आत्महत्या करने का प्रयास किया।
घर पर 5-6 लोग आए थे।
अच्छा, कौन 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 थे?
आबिद था, वो अकरम, नवेद, इरशाद, छिद्दा थे।
अच्छा।
सब लोग इन्होंने मेरे हाथ में ईंटा भी मारा था इन्होंने।
अच्छा, किस टाइम की बात है ये?
सब लोगों के हाथ में ईंटे थे इनके। ये मगरिब से पहले की बात है।
अच्छा, तो ये बदतमीज़ी कर रहे थे आपके साथ में?
बहुत बदतमीजी कर रहे थे ये, गाली भी दे रहे थे ये।
आपको और फिर बचाने के लिए कोई आया था?
नहीं कोई नहीं था, सब देख रहे थे खड़े हुए।
और भाई वगैरह या पापा कहाँ थे आपके?
इस पापा ही सब बाहर थे ये, जब तक घर में घुसे था आकर ये।
अच्छा।
पापा और भाई बाहर थे।
गोरखपुर में तरंग रेलवे क्रॉसिंग पर बीती रात दर्दनाक हादसा हो गया। जानकारी के मुताबिक रेलवे ट्रैक पार करते समय इंटरसिटी क्रॉस एक्सप्रेस की चपेट में दो युवक आ गए। वहीं डीएम और एसएसपी ने मौके पर पहुंचकर घटना की जानकारी ली। हरदोई में थाना अरवल में छेड़छाड़ और मारपीट की सूचना पर पहुंची पुलिस के साथ दबंगों के मारपीट का मामला सामने आया है। दरअसल थाना अरवल में पीआरवी ड्यूटी पर तैनात सिपाही विमल बाबू और होमगार्ड रामवीर को थाना क्षेत्र के रामनगर मुर्चिया गांव में मारपीट और छेड़छाड़ की सूचना मिली थी। इसी के मद्देनजर पुलिस वाले जांच करने पहुंचे थे। फिलहाल घायल पुलिसकर्मी को इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया है, जहां से उन्हें जिला अस्पताल रेफर किया गया है।
ऐसा जानकारी मिली, सूचना मिली हमको, मोर्चा रामनगर में पड़ोसी हमारे साथ बदतमीजी मारपीट कर रहे, हमारी बहन के साथ भी जो है छेड़खानी वो की है, कनम नोचा झपीटी, तो उससे उसके कुंडल उंडल गिर गए हैं। जब मौके पर पहुंचे तो कॉलर आया बुलाने के लिए, सर इधर घर है, और उसके घर तक भी नहीं पहुंच पाए। रास्ते में ही विपक्षी दलों ने दोनों तरफ आगे पीछे घेर के बार कर दिया। हम लोग समझ भी नहीं पाए कि आखिर मैटर क्या है। वहीं से जिसको चोट लगी गिर गया उल्टा सीधा, कुछ भी इसके आगे के बारे में नहीं जान पाए क्या मैटर इनका था।
प्राइम उत्तर प्रदेश में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस।